दोस्तों देखिए किस तरह से पॉपकॉर्न पॉप हो रहा है। तो चलिए आज हम साबुत मूंग से पॉपकॉर्न बनाते हैं। ये आजकल बहुत trending में है, तो एक बार हम भी ट्राई करके देखते हैं बनता है या नहीं। नेट पर तो बहुत लोग डाल रहे हैं, पर एक बार ट्राई करना तो ज़रूरी है। तो हम गैस पे प्रेशर कुकर को रख दिए हैं, उसमें तेल डाल दिए हैं, आप बटर भी डाल सकते हैं। इसमें हम नमक को ऐड कर दिए हैं और ये साबुत मूंग को ऐड कर दिए। और जैसे पॉपकॉर्न बनता है उस तरह से इसको हम चला रहे हैं। ये गरम भी हो गया है, ये कुछ भी नहीं हो पा रहा है अभी तक। इसमें धुआं भी होने लगा है, आपको पास से दिखाते हैं, पर अभी तक ये कुछ भी नहीं हुआ। तो हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दिए, इसका रबड़ और सीटी निकाल के। और जैसे कॉर्न का पॉपकॉर्न बनाते हैं उसी तरह से हिला हिला के हम इसके पॉपकॉर्न को भी बनाने लगे। अब हम ढक्कन को खोल के देख रहे हैं तो कुछ भी नहीं हुआ, मूंग जल भी गया है, प्रेशर कुकर भी नीचे से जलना स्टार्ट हो गया, पर ये पॉपकॉर्न नहीं बना क्योंकि moong dal का पॉपकॉर्न बनता ही नहीं है। इंटरनेट पे व्यू बटोरने के चक्कर में कुछ का कुछ लोग बना रहे हैं, तो इससे जब बनता ही नहीं है तो कैसे बनेगा। तो दोस्तों आप इसको ट्राई ना करें क्योंकि इससे टाइम और सामान दोनों बर्बाद होता है। जो अनाज दो भाग में बटा हुआ हो उससे पॉपकॉर्न कभी नहीं बनता है। पॉपकॉर्न हमेशा कॉर्न से ही बनता है।